आप सभी का स्वागत है रवी जौन फार्मिंग लीडर में मैं रवी त्यागी आपका होस्ट एंड दोस्त मेरे सभी बुजर्ग और किसान सातियों को मेरा राम राम तो किसान सातियों आज हम दिखाएंगे नए तरीके का पंखा जो हमारा मुझी और धान बरसाने के काम आता है तो चलिए देख देखेंगे बुलादे डर कुछ अलग कर किसान सातियों हमारे चैनल को सस्क्राइब परें और घंटी के बटन को जोड़ दबाएं तो सातियों हमारे इस खेत में हमने धान लगाया हुआ था उसे काटने के बाद हमने जो है मुठे एक जगे रख जो हमारे साथ काम करने वाले लोग है उन्होंने जो है बुग्गी में मार मार के उसे ज़ाड़ा और ज़ाडने के बाद उसकी डेरी लग गई लेकिन आप देख सकते हैं इसमें तूटके बहुत ज़ाद है कबाड़ा और इसमें बट और वह बहुत ही अभी बहुत जारा गंदा है ये तो इस कबाड़े को अलग करने के लिए हमें कुछ न कुछ करना पड़ेगा ये बरसाना पड़ेगा पहले टाइम में क्या होता था कि सिंपल तरीके का पंखा होता सिंपल पंखा होता था और उसमें क्या होता कि हम जैसा के ऐसे पकड़के हला हला के उसे बरसाते थे जैसे कि कहते हैं कि ओसाना भी कहते हैं उसमें क्या होता था कि बहुत जादे दिक्कत होती थी और बहुत जादे स्रम की जरूरत होती थी और लोगों को परिशानी होती थ हमारा इसमें क्या है कि तास्तले बस केवल भरने वाले हैं बढ़ डाल देना एक बार और जो मोटा कबार उपर आ रहा है उसे हम आज से निकाल लेते हैं बाकी आप देख सकते हैं पिर नीचे जो है हमारा जो दान है हमारी जो मुंजी है वो कितनी साफ है एक दम और जो भी कपलिंग सिस्टम है तेक्टर से लगा हुआ है आप देख सकते हैं इसका सिस्टम बहुत ही अच्छा जुगार है यह क्योंकि यह जो चलना है यह जो चलना है चलने के उपर डालते हैं पहले चलना नहीं था खाली ओनली पंखा-पंखा होता था तो वह आलाना पड़ता था पहले जो काम दो घंटे में होना है आज वो काम इसमें आदा घंटा भी नहीं लगता उसमें निमट जाता है तो किसान साथियों आप देख रहे हैं चलना इसमें स्रम जो है महनत भी बहुत कम लग रही है दूसरा क्या है कि जैसे हम इसमें डालते हैं तासला भर के दान तो व के साथ दब के नीचे चला जाता था तो उतनी सफाई नहीं हो पाती थी आप देख सकते हैं बिल्कुल बराबर नीचे आ रहा है और कुड़ा जो है हमारा जो कच्रा है वो सब एक दम पूरी तरह साफ हो के एक दम निकला हुआ है तो साथियो अब काम तो आपने देख लिया इसका इतना अच्छा काम है लेकिन इसका दाम बात आती है दाम के उपर वी तो भाई लोगो हम इसे सत्रे हजार रुपय का लेका आए हैं और बहुत ही अच्छा काम कर रहा है तो इसलिए कोई अब देख रहे हैं बहुत ज़्यादे नहीं है बहुत हल्की स्पीड में चल मैंने देखा बहुत से पंखे हैं बहुत ही जादे आवाज सोर करते हैं और यह बहुत ही अच्छा जोगार है तो साथियो आपने यह वीडियो देखी और इस मुझी बरसाने वाले पंखे के बारे में मैंने जानकारी आपको दी अगर यह मेरी दी हुई जानकारी आपको अच करें और गंटी के बटन को जोड़ दबाएं यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद मेरा भी त्यागी तभी जोन फार्मिंग लीडर से